ये हमारे ukg मैथ्स की ascending और descending को आ, सही तरीके से करने का तरीका। सबसे पहले बच्चों को स्मॉल नंबर और बिग नंबर के बारे में पता होना चाहिए अच्छे से। तो अभी थोड़ा सा मैं शॉर्ट में आपको बिग और स्मॉल नंबर भी समझा देती हूँ, जिसने अगर बिग और स्मॉल नंबर की वीडियो नहीं देखी है तो वो भी आप समझ लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम बच्चों को एक स्केल के थ्रू या किसी तरीके से इस तरीके से आप रजिस्टर पे भी एक स्केल बना सकते हैं जिससे बच्चों को बिग और स्मॉल नंबर पता चले। यहाँ से हम one two three four five six बच्चों को समझाना है। जो पहले आते हैं वो होते हैं स्मॉल नंबर, जो बाद में आते हैं वो हो जाते हैं बिग नंबर, यानी कि पहले आते हैं स्मॉल और बाद में आते हैं बिग नंबर। सबसे पहले आप बच्चों को ये समझाइए। उसके साथ ही जब हम उन्हें ये एक्टिविटी करने के लिए देंगे तो स्मॉल टू बिग, यानी कि पहले क्या क्या नंबर हमको लेना है, स्मॉल। कैसे पता चलेगा उनको? थ्री फोर सेवन वन। कैसे पता चलेगा उनको? जो हमने स्केल बनाया है इसमें पहला नंबर क्या है, वन। वन यानी कि जो सबसे पहले नंबर आ रहा है वो हमारा स्मॉल नंबर है। It means हमारा पहला स्मॉल नंबर हुआ इसमें वन। उसके बाद क्या आएगा, टू। टू नंबर पहले आया है तो इसका मतलब पहले हमारा फिर नेक्स्ट नंबर होगा हमारा टू। फिर आता है हमारा फोर एंड फिर सेवन। और जैसे जैसे बच्चे नंबर्स लिखते रहें तो वो क्रॉस करते रहें जिससे उनके लिए इजी हो जाए। ये हमने पहले कर लिया वन, टू का लिखने के बाद वो टू को क्रॉस करते हैं, फोर लिखने के बाद वो फोर को क्रॉस कर दे और सेवन, इट मीन्स डन। उनका जो, उन्हें जो डिफरेंस देखना है उसका कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा उनको। जैसे मैं आपको इसमें फिर से आपको समझाती हूँ बिग और स्मॉल। इसी तरीके से हमें बच्चों को बिग टू स्मॉल नंबर भी समझाना है, यानी कि जो पहले नंबर आएगा उसको हम कट करते जाएंगे। Nine is a big number, nine को क्रॉस किया। Seven is a big number, then seven, four is a big number, फिर फोर, नेक्स्ट इज स्मॉल थ्री। इसी तरीके से हम बच्चों को बिग एंड स्मॉल नंबर समझाएंगे। इसके कुछ छोटे छोटे वर्ड्स हम स्टार्ट करते हैं, हमें बच्चों को किस तरीके से समझाना है। हम पहले बच्चों को स्टार्ट करते हैं छोटे डिजिट से, यानी कि फोर टू फाइव। अब वो देखेंगे इस दोनों में से कौन सा नंबर छोटा है, कौन सा नंबर छोटा है। अब उन्हें पता चलेगा कौन सा नंबर स्मॉल है। स्मॉल नंबर इज फोर, फोर टू फाइव, फिर बाद में आएगा फाइव नंबर। अब आप दो डिजिट से लेना, उसके बाद आप बड़ी डिजिट तीन, तीन नंबर ले सकते हैं, यानी कि फाइव टू एंड एट। तो अब बच्चे इसमें स्मॉल टू बिग करेंगे। स्मॉल नंबर कौन सा हुआ इसमें, टू, कट किया, देन फाइव, देन एट। इस तरीके से आप उन्हें तीन डिजिट समझाइए। उसके बाद अगर टू डिजिट का हमें ascending और descending करना है वो हमें कैसे समझाना है। फॉर एग्जाम्पल हमने ले लिया forty four and forty five, forty four and forty five, four and four, first number दोनों सेम है। दूसरा नंबर क्या है, फोर एंड फाइव। इसमें उन्हें पता चलेगा कौन सा बिग एंड कौन सा small. Small number is four and big number is five. तो हमें पहले बिग लेना है फोर्टी फाइव, देन फोर्टी फोर। सिंपल जो हमारा होता है वो जो सपोज seventy seven and twenty four, इसमें बच्चे seven and two first digit को देखेंगे कौन सा बिग है वो समझ जाएंगे। हमें कौन सा लेना है, स्मॉल, यानी कि हमें टू पहले लेना है, टू। सेवन और टू में कौन सा बिग है, स्मॉल कौन सा है, टू। सेवन और फोर, इन दोनों को कंपैरिजन करेंगे, इन दोनों में से कौन सा है, उसके बाद वो फर्स्ट डिजिट को ही समझ जाएंगे, twenty four and seventy seven. This is a very simple way बच्चों को समझाने का, इससे अच्छा तरीका नहीं है ascending और descending, big and small number. पहले आप उन्हें बिग एंड स्मॉल नंबर समझाइए, जैसे कि मैंने आपको बताया स्केल के थ्रू आप उन्हें समझाइए, उसके बाद उन्हें Ascending और Descending बताइए। आप स्केल भी ले सकते हैं अगर स्केल आप नहीं लेना चाह रहे हैं तो। बच्चों को इसी मेथड से समझाइए Ascending और descending order, तो बच्चे बहुत जल्दी समझ जाते हैं और उन्हें कोई कंफ्यूजन भी नहीं रहता और लंबे समय तक उनको।